हेलो दोस्तों, फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Maurya dj Vlogs में। मैं हूं शोभित और दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जो हमारी एम्पलीफायर होती है डुअल चैनल की, ए टू जेड कोई भी आप एम्पलीफायर ले लीजिए, उसमें दोस्तों आपको एक स्विच, सिलेक्टर स्विच देखने को मिलता है जो कि दोस्तों मोनो होता है और Stereo एंड Bridge Mode का होता है। तो दोस्तों आज मैं इसी टॉपिक पे बात करूंगा कि दोस्तों मोनो मोड क्या होता है और Stereo एंड Bridge Mode क्या होता है, ये हमारी एम्पलीफायर में कैसे काम करता है। तो दोस्तों सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी, इस एम्पलीफायर के बारे में भी दोस्तों, और दोस्तों इन सेटिंग्स के बारे में भी आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी इसी वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर दोस्तों हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि दोस्तों जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। अगर दोस्तों इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो दोस्तों वहां भी आप फॉलो कर लीजिएगा। तो आइए दोस्तों बिना स्किप किए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, दोस्तों ये हमारी डुअल चैनल की एम्पलीफायर है, जो कि दोस्तों डुअल चैनल में ही हमारी ये सेटिंग्स होती हैं, mono and stereo and bridge mode. दोस्तों आज मैं इसी के बारे में आपको नॉलेज देने वाला हूं। तो दोस्तों पहले आपको बता दूं मोनो मोड, मोनो मोड में क्या होता है, हमारी एम्पलीफायर कैसे वर्क करती है। तो दोस्तों मोनो मोड में दोस्तों आपको सिर्फ एक ही चैनल में इनपुट देना होता है, जो कि दोस्तों आपको दो चैनल मिलते हैं, चैनल ए और चैनल बी। तो दोस्तों केवल आपको चैनल ए में ही इनपुट देना है, चाहे दोस्तों आप एक्सएलआर के द्वारा दीजिए इनपुट, चाहे दोस्तों आप जैक के द्वारा भी इनपुट दे सकते हैं। और दोस्तों हमारे जो स्पीकर आउटपुट वायर्स होते हैं वो दोस्तों हमारे दोनों चैनल काम करेंगे। आप दोस्तों स्पीकर के द्वारा भी उसमें कनेक्स कनेक्शन कर सकते हैं और दोस्तों आप इसमें वायर्स भी लगा सकते हैं। इस मोनो मोड में दोस्तों केवल आपको इनपुट एक ही चैनल में देना है, वो भी चैनल ए में। अब दोस्तों बात कर लेते हैं दोस्तों Stereo मोड की। तो दोस्तों Stereo मोड में हमें दोस्तों दोनों चैनल में ही इनपुट देना होता है, तभी दोस्तों हमारे दोनों स्पीकर्स जो आउटपुट होता है एम्पलीफायर का, तभी दोस्तों हमारे दोनों चैनल काम करेंगे। दोस्तों आप दोनों चैनल में इनपुट देंगे तभी दोस्तों हमारा एम्पलीफायर दोनों चैनल में आउटपुट देगा, तभी दोस्तों आप दोनों चैनल पे टॉप या बेस चला सकते हैं। आपको दोनों चैनल में इनपुट देना है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Bridge Mode की। तो दोस्तों Bridge Mode बहुत ही डेंजर मोड होता है। दोस्तों चलिए आपको बता देता हूँ Bridge Mode में आपको कैसे सेटिंग करनी है। तो दोस्तों जब आप Bridge Mode के इधर अपने सिलेक्टर स्विच करेंगे तो दोस्तों हमारा एम्पलीफायर एक हो जाता है, क्योंकि दोस्तों दो चैनल होते हैं, वो दोस्तों दोनों चैनल एक हो जाते हैं, हमारा एम्पलीफायर एक हो जाता है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि Bridge Mode में हमारा एम्पलीफायर एक ही चैनल चलता है, जो कि दोस्तों वो चैनल ए चलता है, बी नहीं चलता है। दोस्तों हमारा चैनल ए ही केवल चलता है। और दोस्तों आपको स्पीकर उसमें नहीं लगाने होते हैं, स्पीकर में दोस्तों आउटपुट नहीं मिलता है, केवल हमें दोस्तों उसमें दोस्तों केवल हमें वायर्स ही लगाने होते हैं। जो दोस्तों हमारा लाल वाला पोल होता है उसमें दोस्तों आप प्लस वाला लगाइए, जो दोस्तों हमारा दूसरा रेड वाला होता है दोस्तों लाल वाला, उसमें अपना माइनस लगाइए, तभी दोस्तों हमारा एम्पलीफायर Bridge Mode में काम करेगा। I hope दोस्तों मैंने आपको तीनों मोड बता दिए हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के दोस्तों वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूं। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि दोस्तों जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।